आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने question की photo खीचो उसे crop करो और तुरंत वीडियो solution पाओ डाउनलोड नाओ इस नमबर को तो 4 option given है कि इस वो में represent करते हो देखते हैं, जारो में से कौनसे option correct हो जाएगा यानि चारो में से कौनसी representation मेरी correct है और नमबर की तो अपने पर एक इंटेजर एंट given है अगर मा उसको n के दम से रिप्रेजन करता हूँ खाली n लिख देता हूँ मैं तो अगर मैं आपर value सुनूँ अगर n की 4, n is equals to 1, 3, 5 यह तो मेरा आपर odd रहेगा इस case में तो odd रहेगा बट अगर value चलू, n की मैं 2, 4, 6 क्योंकि n मेरा आपर some integer बोला है n कोई भी integer हो सकता है तो n की value even भी हो सकती है तो even की case में होता है तो even हो जाएगा क्योंकि मुझे चीए odd number चीए अगर हम n प्लस 1 चुनते हैं n प्लस 1 representation देखें इस case में अगर मैं n की value में डालू 3 अगर n मैं odd लेता हूँ तो 3 प्लस 1 मेरा क्या आएगा 3 प्लस 1 मेरा full रहेगा जो कि even है तो यह भी गलत representation होगी क्योंकि हाँ इवन नमबर आ रहे है अगर मैं n की value लेता हूँ अगर मैं n की value लेता हूँ अगर मैं n की value लेता हूँ में अगर n की value लेता हूँ सम्झों n की value 2 डाली even सो क्या आएगा 2 into 2 plus 1 which is 5 और अगर n की value मैं odd लेता हूँ यह रहेगी मेरी correct representation मेरी तो इस question का answer हो जाएगा 2 and plus 1 okay? Thank you friends